हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Home Education में। तो डियर स्टूडेंट, ये है क्लास सेवेंथ का साइंस है, विज्ञान है, दूसरा चैप्टर है जंतुओं में पोषण। तो इसका हम बताएंगे सब। तो देखिए, जंतुओं में पोषण, प्रश्न और उनके उत्तर। पहला है, खाली स्थानों को भरिए। ए में है, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि डैश डैश है, तो इसका सही आंसर होगा यकृत। बी में है, मनुष्य में भोजन का पाचन डैश डैश में शुरू होकर डैश डैश में पूरा होता है, तो इसका होगा यहाँ पे मुंह और यहाँ पे बड़ी आंत। सी में है, आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं डैश डैश का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। तो जहाँ पे डैश डैश है वहाँ पे हम लिखेंगे पाचन, पाचक रस। उसके बाद से बी में है, डी में है, मनुष्य में पोषण के मुख्य चरण dash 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 और डैश डैश है। तो यहाँ पे होगा अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वांगीकरण और निष्कासन है। ई है, अमीबा अपने भोजन को डैश डैश की सहायता से ग्रहण करता है। जहाँ पे डैश डैश है वहाँ पर हम लिखेंगे खाद्य, खाद्यधानी। उसके बाद से दूसरा देखते हैं। तो देखिए दूसरा है, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाए। ए में है, कुतरने में सहायता करने वाला दांत है, तो इसका सही आंसर होगा कृंतक। बी में है, लारमंड जिसे हम स्टार्च कहते हैं को बदलता है, तो इसका सही आंसर होगा दो नंबर ग्लूकोज। पीत रस का स्राव होता है, इसका सही होगा ए यकृत। ये नहीं, एक नंबर है जो। डी नंबर में है, वसा का पूर्ण रूप, पूर्ण रूपेण पाचन होता है, तो इसका सही आंसर होगा छोटी आंत। ई में है, जल का अवशोषण मुख्यतः होता है, इसका सही आंसर होगा बड़ी आंत।
तीसरा में है सत्य और असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। पहला है अमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव होता है, तो इसका होगा सत्य, सत्य। उसके बाद से देखिए दूसरे नंबर पे है पीत रस में, पीत रस से प्रोटीन का पाचन होता है, इसका होगा असत्य, असत्य। तीसरा है प्रोटीन का पाचन मुख से आरंभ हो जाता है, तो इसका होगा असत्य। यहाँ पे लिख दे रहे हैं असत्य। चौथे नंबर पे है जुगाली करने वाले निगली हुई घास को पुनः अपने मुंह से लाकर धीरे धीरे चबाते हैं, तो इसका सही होगा सत्य। यहाँ पे होगा सत्य, सत्य। उसके बाद से पांचवें नंबर पे है छोटी आंत में श्लेष्मक स्रावित होता है, तो इसका होगा सत्य, सत्य। चौथे नंबर पे है देखिए कॉलम ए के कथनों का मिलान कॉलम बी से कीजिए, तो इसका हम मिलान करते हैं। यहाँ पे देखिए ए में है, ए लिखा है और बी है, इन दोनों को मिलान करना है। कार्बोहाइड्रेट है, इसका होगा कार्बोहाइड्रेट है, इसका होगा शर्करा। प्रोटीन है, प्रोटीन का होगा अमीनो अम्ल। वसा है, वसा का होगा वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल। उसके बाद से है पीतरस, पीतरस का होगा पित्ताशय, यहाँ पे होगा पित्ताशय। लार, लार का होगा लार ग्रंथि, यहाँ पे होगा लार ग्रंथि। ये हो गया। आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए पांचवें नंबर पे है आहार नाल में आहार, पांचवें नंबर पे है आहार नाल के किन भागों द्वारा ये कार्य होता है।
तो देखिए, पहला है भोजन का चबाना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे मुख गुहिका, मुँह गुहिका, मुँह गुहिका हो गया। उसके बाद से देखिए जीवाणु नष्ट होना, उदर, उदर। उसके बाद से उपयोगी पदार्थों का अवशोषण, छोटी आंत, छोटी आंत। उसके बाद से देखिए मल का निकास, बड़ी आंत, बड़ी आंत हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा है छवें नंबर पर एक शब्द में उत्तर दीजिए। एक शब्द में उत्तर देना है। पहला है मानव शरीर में पाए जाने वाला कठोरतम पदार्थ है, तो यहाँ पर होगा दांतों की ऊपरी परत इनामेल। यहाँ पर हमने लिख दिया है। देखिए पहला का होगा दांतों की ऊपरी परत जिसे हम इनेमल कहते हैं। उसके बाद से दूसरे नंबर पर है पचे भोजन का अवशोषण करने वाली उंगली जैसी संरचना संरचनाएं, तो इसका होगा दीर्घ, दीर्घ या रसांगुल। उसके बाद से है घास खाने वाले, तीसरे नंबर पर है घास खाने वाले जंतुओं में सेलुलोज पाचन का स्थान है। यहाँ पे होगा रुमेन, रुमेन। चौथे नंबर पे है अमीबा में भोजन पाचन का स्थान है, खाद धानी। पांचवें नंबर पे है भोजन के अवयवों से उपयोगी पदार्थ संश्लेषण की प्रक्रिया, तो यहाँ पे होगा स्वांगीकरण, स्वांगीकरण। सातवें नंबर पे है कारण बताइए। पहला है मनुष्य में सेलुलोज का पाचन नहीं होता है। दूसरा नंबर पे है अमीबा में, अमीबा के खाद्यधानी में भोजन का पाचन होता है। तीसरे नंबर पे है आयु नली तथा भोजन नली का संबंध ग्रसनी से है, फिर भी भोजन आयु नली में नहीं जाता है। और आठवें नंबर, नौवें, दसवें, ग्यारहवें अगले वीडियो में हम बताएंगे। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो आगे शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।